नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। जैसा कि आप जानते हैं कि bsc क्लासेस के, बीए क्लासेस के जो एग्ज़ाम है वो 19 मई के बाद शुरू हो रहे हैं। तो यहाँ पर हम bsc first year के जो most important question अपलोड कर रहे हैं उसके अंदर हमने फर्स्ट पेपर की दो यूनिट के इंपॉर्टेंट प्रश्न अपलोड कर रखे हैं। यहाँ पर हम यूनिट नंबर चार दृढ़ पिंड गतिकी और सरल आवर्त गति यानी कि rigid body and simple harmonic motion जो यूनिट है काफ़ी आसान है और काफ़ी इसमें सिलेक्टेड टॉपिक आपको पढ़ने हैं। इनके most important question आपको यहाँ पर हम प्रोवाइड करवा रहे हैं। और यहाँ पर जो मैं क्वेश्चन आपको बताऊंगा सबसे ज़्यादा चांसेज होने के हैं, आपको मोस्टली वही क्वेश्चन बार बार पढ़ने हैं। उसके अलावा आप जितना अलग मैटर पढ़ सकते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी अच्छी तैयारी अपनी करते हैं। लेकिन ये जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको बार बार उन क्वेश्चन को अच्छे तरीके से रिपीट कर लेना है, अच्छे तरीके से उनका रिवीजन कर लेना है, लिख लिख के याद कर लेना है। जरूरत पड़े तो सपनों के अंदर भी आपको वो क्वेश्चन नजर आने चाहिए, तब आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मार्क्स बनेंगे। और यहाँ पर मैं जो आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ वो स्पेशल एमजीएस यूनिवर्सिटी के लिए है, लेकिन अगर ये आपका प्रश्न पत्र जो है, ये टॉपिक्स हैं, यूनिट है, अगर अलग यूनिवर्सिटी में भी अगर अप्लाइड होते हैं, जो भी आपकी यूनिवर्सिटी हो, तो उनके अंदर भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं BSc पार्ट फर्स्ट एग्जाम 2022। और यहाँ पर पेपर फर्स्ट है frame of reference mechanics and oscillation. इस पेपर के अंदर आपको 50% के अकॉर्डिंग तीन यूनिट ही तैयार करनी है। दो यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं अपलोड कर चुका हूं, उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। तो सेक्शन ए के अंदर आपको कुछ डेफिनेशंस याद रखनी है, क्योंकि इस यूनिट के अंदर दो चैप्टर लगते हैं, इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन की संभावनाएं थोड़ी सी ज़्यादा हैं, लेकिन सिंपल है। मुख्य अक्ष को परिभाषित करना आपसे पूछा जा सकता है, मुख्य अक्ष यानी प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती हैं। इसके बाद दो नंबर क्वेश्चन आता है, write the Euler equation. Euler समीकरणों को लिखिए जो टो वन, जे वन और ओमेगा वन के अंदर रिलेशन देती हैं, उन्हें हम यूलर इक्वेशन कहते हैं। यहाँ पर हमें तीन एक्सिस एक्स वाई जेड के अकॉर्डिंग वन, टू और थ्री मानते हुए tau one, tau two, tau three, J one, J two, J three, omega one, omega two, omega three, इनमें रिलेशन देने वाले तीन समीकरण हैं जिन्हें यूलर समीकरण कहते हैं। ये जो टॉपिक है यूलर समीकरण, इसमें आप लास्ट वाले समीकरण याद रखें ही रखें, जो कि आपको सेक्शन ए में पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा इसको डिस्क्राइब करना, पूरा डिटेल से एक्सप्लेन करना सेक्शन बी के अंदर भी पूछा जा सकता है। तो इस टॉपिक को आप अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। इसके बाद एक आपने आयलर समीकरण का नाम भी सुना होगा, जो कि पेपर नंबर दो में आपके लगेगी, जहाँ पे बर्नौली थ्योरम वगैरह आती है, वहां पर द्रव के लिए आयलर समीकरण होती है, यहाँ पर ये यूलर समीकरण है।
तीन नंबर क्वेश्चन आता है, विभव कूप की डेफिनेशन क्या है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। विभव कूप पोटेंशियल वेल क्या होता है, जो कि पोटेंशियल एनर्जी और जो आपका एक्स एक्सिस के बिटवीन ग्राफ खींचा जाएगा, वहां पर पार्टिकल है उसी वेल के अंदर मोशन करता रहता है, एस एच एम गति करता है, उसे पोटेंशियल वेल कहते हैं। द्वितंतु दोलन क्या होते हैं, बायफिलर ऑक्सीलेशन क्या होते हैं, इसकी डेफिनेशन आपसे पूछी जा सकती है, ये भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच आता है कि what is the difference between simple pendulum and compound pendulum. काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि सरल लोलक और पिंड लोलक में क्या अंतर होता है। ये क्वेश्चन अब की बार आ सकता है, वैसे ये कभी आया नहीं है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग क्वेश्चन है वो अब की बार पूछा जा सकता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः आता है, व्हाट इज इलेक्ट्रिकल ऑक्सीलेशन, यानी कि विद्युतीय दोलन क्या होते हैं, या जिन्हें एलसी दोलन भी हम कहते हैं, ये क्या होते हैं, इनमें किस प्रकार के दोलन होते हैं। ये सेक्शन ए के अंदर छः प्रश्न आपके रहेंगे, इन छः प्रश्नों को आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद हम बात करते हैं सेक्शन बी की। तो सेक्शन बी के अंदर मैंने अभी आपको बताया कि जो यूलर समीकरण है ये सेक्शन बी में भी आ सकती है कंप्लीट तीन नंबर में, और इनको डेढ़ नंबर में सेक्शन ए में भी पूछा जा सकता है। सेक्शन ए में सिर्फ आपको यूलर समीकरण लिखनी आएंगी कि क्या होती है, लिखो। और उसमें सेक्शन बी में आपको ये पूरा डिस्क्राइब करना, डिटेल से एक्सप्लेन करना आएगा कि यूलर समीकरण को प्राप्त कैसे करते हो आप। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो आता है, obtain equation of motion of compound pendulum. पिंड लोलक की गति के समीकरण को प्राप्त करना आपसे पूछा जा सकता है, या फिर इसके आवर्तकाल का फॉर्मूला भी आपसे पूछा जा सकता है, आवर्तकाल कैसे हम ज्ञात करते हैं। इसके बाद तीन नंबर क्वेश्चन आता है कि find the formula of frequency for Helmholtz resonator. ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सेक्शन सी के अंदर भी आने वाला क्वेश्चन है और सेक्शन बी के अंदर भी इसको दे सकते हैं। हेलमहोल्ट्ज अनुनादक के लिए आवृत्ति का सूत्र व्युत्पन्न करना आपसे पूछा जा सकता है। इन टॉपिक्स को आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद चार नंबर क्वेश्चन आता है सेक्शन बी के अंदर, define the oscillation of two masses connected by spring. यानी एक स्प्रिंग है और इस स्प्रिंग से यहाँ पर आपके दो साइड में ऐसे दो मास जो है वो कनेक्ट किए गए हैं, तो इनमें ऑक्सीलेशन किस प्रकार से होते हैं। काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये एग्जाम में आया है और अब की बार इसके आने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हैं। स्प्रिंग द्वारा बंधे दो द्रव्यमान कणों के दोलन को समझाइए, किस प्रकार के दोलन में होते हैं। अब आता है आपका सेक्शन सी। सेक्शन सी के अंदर वैसे तो हम दो यूनिट बता चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको इस यूनिट के अंदर भी क्वेश्चन बताना चाहूँगा कि explain oscillating motion in a arbitrary potential well. ये जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये एक दो साल से आया नहीं है, तो इस बार इसके आने की संभावनाएं ज़्यादा बनती हैं। स्वैच्छिक विभव कूप में दोलनी गति की विवेचना कीजिए कि आपके पास एक आर्बिट्रेरी पोटेंशियल वेल है, उसमें किस प्रकार से दोलन गति होती है, इसकी पूरी डिटेल से आपको एक्सप्लेनेशन करनी है।
इसके बाद इसी के अंदर जो आपका दो नंबर क्वेश्चन है वो एलसी ऑक्सीलेशन का ही है, इसके अलावा क्वेश्चन बनता ही नहीं है। एलसी दोलन के लिए आवर्तकाल का फॉर्मूला आपको बताना है, obtain the formula of time period for LC oscillation. ये सारे क्वेश्चन जो हैं जो मैंने आपको बताए, आप इस चार नंबर यूनिट के अंदर अच्छे तरीके से इनको बार बार पढ़ के तैयार कर लेना, आपको यहीं से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन है वो मेरे अकॉर्डिंग मिल जाएंगे, इनसे बाहर कुछ भी नहीं होगा। तो ये आपका एक पेपर पूरा होता है जिसके अंदर मैंने आपको तीन यूनिट बताई हैं, पचास परसेंट के अकॉर्डिंग आपको तीन यूनिट ही पढ़नी है। तो बाकी की जो पेपर है उनके भी वीडियोस हम अपलोड करेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक शेयर करें ताकि हर एक विद्यार्थी को इनका लाभ मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।